नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशम आलंदी वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आप सबके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रमांतर्गत पुस्तक क्रमांक दो, जिसका इक्कीसवां पाठ अक्षसूक्त है, उस अक्षसूक्त के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। यह अक्षसूक्त ऋग्वेदीय है। ऋग्वेदे एकस्य प्रसिद्ध देवस्य स्तुतिं विधाय अभीष्ट सिद्ध्यर्थं सः देवः प्रार्थ्यते। ऋग्वेद में एक प्रसिद्ध देवता की स्तुति करने के लिए व्यक्ति के द्वारा, यजमान के द्वारा अपनी अभीष्ट की सिद्धि के लिए वह एक देव जो अक्ष के नाम से है, वह देव स्तुत्य होता है। एवं मानवानां सामाजिक दुर्व्यवहाराणां निराकरणाय सूक्तानां संकलनं कृतमस्ति। वैदिक सूक्तों का संकलन प्रायः मानव समाज के दुर्व्यवहारों को शमन करने के उद्देश्य से किया गया है। यदा समाजे भोगविलासानां शक्तिः वर्धिता भवति, तदा द्यूतकार्यम् अपि तथैव वर्धते। समाज में जिस प्रकार भोग विलास इत्यादि शक्तियाँ वर्धित होती हैं, बढ़ती हैं, उसी भोग विलास के क्रम में एक द्यूत क्रीड़ा, जो लोक भाषा में जुआ ऐसा कहा जाता है, उस द्यूत क्रिया, क्रीड़ा भी, उस द्यूत क्रीड़ा को भी लोग भोग विलास के साधनों में लिप्त करते हैं। भोग विलास वृद्धि के साथ साथ ही समाज में यह निंदनीय कार्य जो है दूत क्रीड़ा बहुत वृद्धि को प्राप्त होती है। वैदिक कालतः एव अक्षक्रीड़ा बहु प्रचलित सामाजिक कुक्रीड़ा अस्ति। यह द्यूत क्रीड़ा न केवल आज के समाज में कुक्रीड़ा के नाम से प्रख्यात है, वरन वैदिक काल में भी यह सामाजिक बहुत बहुप्रचलित कुक्रीड़ा के नाम से ही रही। वैदिक काल में भी इसे सभ्य समाज स्वीकार नहीं करते थे तथा जो सभ्येतर समाज थे या जो भोगप्रिय थे, विलासादि प्रिय थे, उनके समाज में यह द्यूत क्रीड़ा किया जाता रहा है।
ऋग्वेदस्य दशममंडले चतुस्त्रिंशत्तमे सूक्ते अयं विषयः सम्यक्तया प्रतिपादितः। ऋग्वेद के दसवें मंडल के चौंतीसवें सूक्त में यह द्यूत क्रीड़ा जनित विषय प्रतिपादित किया गया है। इदमेव अक्षसूक्तम इति नामना विख्यातम। और इसी विषय का वर्णन जिस सूक्त में किया गया, जो ऋग्वेद के दसवें मंडल का चौंतीसवां सूक्त है, उसको ही अक्षसूक्तम ऐसा कहा जाता है, क्योंकि उस संपूर्ण सूक्त में द्यूत क्रीड़ा के द्वारा होने वाले नुकसान और द्यूत क्रीड़ा समाज में कैसे कुप्रथाओं को जन्म देती है, सामाजिक अवहेलना को उत्पन्न करता है, इन विषयों का सार रूप से वर्णन किया गया है। अस्य सूक्तस्य ऐलूषक वशः ऋषिः त्रिष्टुप् छन्दः सप्तम मंत्रस्य जगति छन्दः अक्षऋषिर्देवता। इस प्रकार हम देखते हैं इस अक्षसूक्त के ऐलूषकवश ऋषि हैं, त्रिष्टुप छंद के मंत्र हैं इसमें। इस संपूर्ण सूक्त में एक मंत्र जो सातवां मंत्र है वह जगती छंद में उपनिबद्ध है और संपूर्ण सूक्त के ऋषि साक्षात अक्ष ऋषि हैं। अस्मिन् सूक्ते मुख्यतया अक्षक्रीड़ा न करणीया, तत्स्थाने कृषिकर्म करणीयम् इति सम्यक प्रतिपादितमस्ति। इस सूक्त में मुख्य रूप से द्यूत क्रीड़ा नहीं करनी चाहिए, जुआ नहीं खेलना चाहिए, कृषि कर्म इत्यादि करना चाहिए, ऐसी चर्चा आती है। अतएव एक मंत्र में कहा गया, जो अक्षसूक्त का तेरहवां मंत्र है, उसमें कहा गया अक्षैः मादीव्यः कृषमित कृषस्व इत्यादि। अक्षसूक्तस्य संहितापाठम पदपाठम अन्वयंच पठिष्यति। इस सूक्त के उद्देश्यों में आप सर्वप्रथम अक्षसूक्त के मूल संहिता पाठ का अध्ययन कर सकेंगे, पदपाठ को पढ़ सकेंगे और सूक्त के मंत्रों का अन्वय भी आप पढ़ने में समर्थ हो सकेंगे। अक्ष क्रीड़ा के कुफलों का ज्ञान आपको होगा। आप अक्ष क्रीड़ा के द्वारा होने वाले दुष्परिणाम को जान सकेंगे और उससे स्वयं के जीवन को बचा सकेंगे। अक्ष क्रीडनात् किम किम त्यक्तम भवति तद ज्ञास्यति। जुआ खेलने से, अक्ष क्रीड़ा करने से क्या-क्या त्यक्त हो जाता, क्या-क्या हमसे छूट जाती है, वे सब विषयों का आप ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे। अक्ष क्रीड़ा स्थाने किम करणीयम इत्यपि अवगमिष्यति। आप द्यूत क्रीड़ा के स्थान में द्यूत क्रीड़ा न करके और क्या-क्या अपने जीवन की उन्नति के लिए किया जाना चाहिए सामाजिक जीवन में, यह भी इसके अध्ययन से आप सम्यक रूप से जान सकेंगे। आइए हम इसके प्रथम मंत्र का पाठ करते हैं।
प्रथम मंत्र अक्षसूक्त का इस प्रकार है। ओम प्रावेपामा बृहतो मादयन्ति प्रवातेजा ईरिणेव वर्तमानाः। सोमस्येव मौजवतस्य भक्षो विभीदको जागृविमह्यमच्छान। ऐसा मूल मंत्र है। पुनर् एक बार मैं इस मूल मंत्र का पाठ करता हूँ। ओम प्रावेपामा बृहतो मादयन्ति प्रवातेजा ईरिणे ववृतानाः। सोमस्येव मौजवतस्य भक्षो विभीदको जागृविमह्यमच्छान। ऐसा मूल मंत्र, प्रथम मंत्र है अक्षसूक्त का। इसका पदपाठ भी आपके अध्ययनार्थ प्रस्तुत है। पदपाठ कहते हैं, ओम प्रावेपाः मा बृहतः मादयन्ति प्रवातेजाः ईरिणे वर्वृतानाः सोमस्य इव मौजवतस्य भक्षः विभीदकः जागृविः मह्यम अच्छान। ऐसा पदपाठ इस मंत्र का किया जाता है। इस मंत्र के भावार्थ को जानते हैं। मंत्र में कहा जाता है कि द्रुत प्रवाहमान वायु प्रदेशे जाता इरिणे कंपमानाः अक्षाः माम आनंदयन्ति। जो द्यूत क्रीड़ा का आदि है, वह मनुष्य अपने द्यूत क्रीड़ा से उत्पन्न होने वाले क्षणिक आनंद का वर्णन करता हुआ कहता है कि यह जो द्रुत गति से प्रवाहमान वायु है, जो शीघ्र गति से बहने वाली वायु है, ऐसे वायुओं के स्थान में कंपित होता हुआ यह अक्ष अक्ष जुए के पाशा को कहते हैं, वह किसी काष्ठ के विशेष द्रव्य से बनता है, काष्ठ खंड से उस पाशे का निर्माण किया जाता है। अतएव वह कहता है कि वायु वेग गति से चलने वाले वायुओं के द्वारा कंपमान यह अक्ष मुझे बड़ा आनंद प्रदान करता है। विभीदक वृक्ष जाता जागरणकारिणः अक्षाः माम हर्षेण मत्तं कुर्वन्ति। विभीदक वृक्ष से बना हुआ यह अक्ष जो जगाने में समर्थ है हमको, जो कई रातों तक मुझे जगा देता है, ऐसे अक्ष मुझे हर्ष के द्वारा मदमत्त करते हैं। यथा मूजवती पर्वते उत्पन्नम सोमम पीत्वा जनाः उन्मत्ताः भवन्ति तथैव। यहाँ उपमा दिया जा रहा है अक्ष क्रीड़क के द्वारा कि जिस प्रकार मूजवान पर्वत पर उत्पन्न सोमरस को पी करके जन लोग उत्पन्न होते हैं, मनुष्य उन्मत्त होते हैं, मदमस्त होते हैं, उसी प्रकार ये अक्ष भी मुझे मदमस्त कर रहे हैं, मुझे आनंद प्रदान कर रहे हैं। ऐसा अपने क्षणिक आनंद का व्याख्या वह द्यूत क्रीड़क करता है इस मंत्र के द्वारा।
अग्रिम मंत्र को हम देखते हैं। अग्रिम मंत्र है नमामि मेथ नजिड़ीह एषा शिवा सखिभ्य उत मह्यमासीत्। अक्षस्याहमेकपरस्य हेतीरनुव्रतामपजयामरोधाम। ऐसा मूल मंत्र है। पुनर् एक बार आपके अवलोकनार्थ मैं इस मूल मंत्र का पाठ करता हूँ। नमामि मेथ नजी नजिड़ीह एषा शिवा सखिभ्य उत मह्यमासीत्। अक्षस्यहमेकपरस्य हेतो रनुव्रतामपजायामरोधम। ऐसा मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। न मा मिमेथ न जिहीड़े एषा शिवा सखिभ्यः उत मह्यम आसीत्। अक्षस्य अहम एकपरस्य हेतोः अनुव्रताम अपजायाम अरोधम। इस प्रकार इसका पदपाठ किया जाता है। अब आगे इस मंत्र के भावार्थ को विचार करते हैं। इस मंत्र में कहा गया है कि अक्षस्य परिणामः कथ्यते। जुए का परिणाम इस मंत्र में बतलाया गया है। जुआ खेलने से क्या परिणाम होते हैं, वह दुष्परिणाम है अथवा सुपरिणाम है, यह जानना चाहिए। इस मंत्र में उसके परिणामों का वर्णन सम्यक रूप से किया गया है। यत मम पत्नी कदापि कलहन न कृतवती, जो द्यूत क्रीड़ा करने वाला व्यक्ति है वह कहता है कि मेरी भार्या, मेरी पत्नी कभी कलह नहीं करती थी, कभी झगड़ा नहीं करती थी। मयि न क्रोधंचकार, उसने कभी मेरे ऊपर क्रोध नहीं किया। मम मित्राणांच कृते सा कल्याणकारिणी आसीत। न केवल मेरे लिए अपितु मेरे मित्रों के लिए भी वह अत्यंत कल्याणकारिणी थी, अत्यंत सानंदा थी। परंतु अक्ष कारणेन मम अनुकूला जाया मया परित्यक्ता। वह खेद प्रकट करते हुए कहता है कि मेरी इतनी सुव्यवहार सुशीला पत्नी भी जुआ के कारण, अक्ष क्रीड़ा के कारण मेरी इतनी अनुकूल पत्नी मुझे छोड़ करके चली गई। मेरे द्वारा उस पत्नी का जुआ के कारण परित्याग किया गया। यह खेद प्रकट करता है इस मंत्र के द्वारा जुआ खेलने वाला व्यक्ति। अग्रिम मंत्र है द्वेष्टिं श्वश्रूरपजायारुणद्धि ननाथितो विन्दते मर्डितारम् अश्वस्येव जरतो वस्य वस्न्यस्य नाहं विन्दामि कितवस्य भोगम। पुनर् एक बार मैं इस मंत्र का पाठ करता हूँ। द्वेष्टिश्वश्रूरपजायारुणद्धि ननाथितो विन्दते मर्डितारम् अश्वस्येव जरतो वस्न्यस्य नाहं विन्दामि कितवस्य भोगम। यह मूल मंत्र हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है।
द्वेष्टि श्वश्रूः अप जाया रुणद्धि न नाथितः विन्दते। मर्डितारम् अश्वस्य इव जरतः वस्न्यस्य न अहं विन्दामि कितवस्य भागम। यह इस मंत्र का पद पाठ हुआ। अब इस मंत्र के सरलार्थ को विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, यह कितवः भवति। कितव कहते हैं जो जुआ खेलता है ऐसे व्यक्ति को, जो द्यूत क्रीड़ा का प्रिय होता है ऐसे व्यक्ति को, जो द्यूत क्रीड़क होता है। तस्य श्वश्रूः तम द्वेष्टि, क्योंकि उसके द्वारा घर परिवार का जुए के नशे में परित्याग किया जाता है। इसीलिए इस मंत्र में बताया गया, उसकी श्वश्रु श्वश्रु कहते हैं लोक भाषा में सास को, उसकी सास भी उसे द्वेष करती है, उससे घृणा करती है। तस्य पत्नी अपि तम अपसारयति, उसकी पत्नी भी उसे दूर कर देती है, उसका अपमान करते हुए उससे दूर रहती है। फिर धनम याचमानः कितवः सुखदम जनम न प्राप्नोति, वह धन मांगता हुआ वह कितव, चूंकि जूत खेलने वाला, जुआ खेलने वाला व्यक्ति सर्वदा धन का सर्वनाश करता है, अपने पास स्थित धनों का सर्वनाश कर देता है और उसकी आदत पुनः उसको अन्य धनों की व्यवस्था में मजबूर करता है। अतएव यहाँ कहा गया कि वो धन मांगने वाला जो सर्वदा धन का याचन करता है, ऐसा कितव, ऐसा जुआरी सुखदम जन्म न प्राप्नोति, कभी किसी भी सुख देने वाले जन को नहीं मिलता, उसे कोई अच्छे लोग नहीं मिलते। बहुमूल्ययुक्तः वृद्धः अश्वः इव अहम जीवनम न इच्छामि। और अंतिम में वह पुनः खेद प्रकट करते हुए, पश्चाताप करते हुए कहता है कि कितना भी मूल्यवान अश्व हो, यदि वो वृद्ध हो जाए तो उसकी उपयोगिता सिद्ध नहीं होती। वह प्रारंभिक काल में कितने ही मूल्यों के द्वारा खरीदा गया हो, किंतु अश्व की उपयोगिता जब तक वह युवा है, जब तक वह शक्ति संपन्न है, तब तक ही होता। अतएव वह उपमा के द्वारा कह रहा है कि जैसे वृद्ध अश्व निरुपयोगी हो जाता, वैसे ही मैं भी अब इस संसार के लिए उपयोगी नहीं हूँ, मैं और जीना ही नहीं चाहता हूँ। ऐसा पश्चाताप उसके मन में प्राप्त होता है। ऐसा चर्चा इस मंत्र में किया गया है। अग्रिम मंत्र का विचार करते हुए देखते हैं अग्रिम मंत्र में क्या लिखता है। मूल मंत्र है अन्ये जायां परिमृशन्त्यस्य यस्याग्रधद्वेदेन वाज्यक्षः पिता माता भ्रातर एनमाहु न जानीमो न यताबद्धमेतम। पुनः मैं इस मंत्र का एक बार और पाठ करता हूँ। अन्ये जायाम परिमृशन्त्यस्य यस्यागृधद्वेदने वाज्यक्षः। पिता माता भ्रातर एनमाहु न जानीमो न जताबद्धमेतम। यह मूल मंत्र हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। अन्ये जायाम परिमृशन्ति अस्य यस्य अगृधत वेदने वाजी अक्षः पिता माता भ्रातरः एनम आहुः न जानीमः नयत बद्धम एतम। यह पदपाठ हुआ। अब इस मंत्र के भावार्थ को विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया है, यस्य कितवस्य धने बलवान अक्षः इष्यते अन्यैः कितवैः, तस्य भार्याम अन्ये कितवाः वस्त्र केशादि आकर्षणेन स्पृशन्ति। जो जुआरी होता है, जो द्यूत क्रीड़ा करने वाला होता है, उसके धन में बलवान अक्षः इष्यते अन्यैः कितवैः, उसके धन में अन्य जुआरी लोग इच्छा रखते हैं, उसके धन को अन्य जुआरी लोग द्यूत क्रीड़ा के माध्यम से हर लेने की इच्छा करते हैं और उसको निर्धन बनाने की सद्य इच्छा करते रहते हैं और वह अपने धन से अन्य जुआरियों को धनवान करता है और जो अन्य द्यूत क्रीड़क हैं वे उस प्राग द्यूत क्रीड़क की भार्या से जो निर्धन हो गया, ऐसे द्यूत क्रीड़क के भार्या को वस्त्र केशादि आकर्षणेन स्पृशंति, पर्याप्त धन, नूतन वस्त्र इत्यादि आकर्षण के द्वारा उसको अपने माया जाल में प्रवेश कराने का इच्छा करते हैं, उस तक स्पर्श करने की इच्छा करते हैं। अतः पित्रादयः अस्मिन् विषये ऋणदातारं कथयति यत् वयम् एनं न जानीमः, यूयम् एव रज्ज्वा बध्वा नयत। और ऐसी स्थिति में जो ऋण देने वाले हैं, जिससे ऋण लेकर के वह द्यूत क्रीड़ा संपन्न किया है, ऐसे लोगों के द्वारा जब पुनः अपने ऋण शोधन हेतु, पुनः अपने ऋण को प्रत्यावर्तन करने के लिए उनके घरों में जाकर के उसको दिया हुआ धन मांगा जाता है, तो उसके स्वयं के पिता, माता, भ्राता इत्यादि सब लोग, पारिवारिक लोग उससे कह देते हैं ऋण देने वाले से कि मैं इस व्यक्ति को नहीं जानता हूँ, आपने स्वयं धन दिया, मेरे संज्ञान में ऐसा नहीं है, आप इसको स्वयं जैसी आपकी इच्छा हो आप इससे धन प्रत्यर्पण कर सकते हैं, इसको रस्सी से बांध करके आप हमारे घर से ले जा सकते हैं, मेरा कोई नाता इसके साथ, कोई रिश्ता नहीं है। कहने का मूल तात्पर्य यह है कि द्यूत क्रीड़क सर्वदा अपने धन का सर्वनाश कर लेता है और ऋण ले लेकर के अनेक प्रकार के ऋणों का बोझ उसके माथे पे आ जाता है और वह जब ऋण देने में समर्थ नहीं होता, ऋण को प्रत्यर्पण करने में समर्थ नहीं होता तो उसके पिता, माता, भ्राता सब उससे अपने रिश्ते विच्छेद कर लेते हैं। अतः द्यूत क्रीड़ा कदापि नहीं करनी चाहिए, ऐसा विचार इस मंत्र में किया गया है। अग्रिम मंत्र की ओर हम चलते हैं। अग्रिम मंत्र है, यदादीध्ये न द्रविषाण्येभिः पतयध्यो वैहि ये सखिभ्यः। न्युप्तश्च बभवो वाचमक्रत एमदिमं निष्कृतं जारिणीव। यह मंत्र है, मैं पुनरेक बार इस मूल मंत्र का पाठ करता हूँ। यदादीध्ये न द्रविषाण्येभिः परायध्यो वही ये सखिभ्यः न्युप्ताश्च बभ्रवो वाचमक्रतम एमद्विषां निष्कृतं जारिणीव। यह मूल मंत्र हुआ, इसका पदपाठ इस प्रकार है। यत आदीध्ये न द्रविषाणि एभिः परायत अद्भ्यः अव हीये सखिभ्यः निउप्ताः च बभ्रवः वाचम अक्रतः एमि इत एषां निष्कृतं जारिणी इव। ऐसा पदपाठ इस मंत्र का किया जाता है। मंत्र के सरलार्थ का हम विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया कि तब कहता है, द्यूत क्रीडक कहता है, यदा अहम चिंतयामि यत अक्षैः सह न क्रीडिष्यामि इति, तदा मित्रकितवेभ्यः स्वं गोपयामि। वह चिंतन करते हुए, पश्चाताप रूपी चिंता करते हुए कहता है कि जब मैं यह सोचता हूँ, यह विचार करता हूँ कि अब मैं जुआ नहीं खेलूंगा, अक्ष क्रीड़ा नहीं करूंगा, तो अपने और जो अक्ष क्रीड़क मित्र वर्ग हैं उनसे मैं अपने को छिपा के रखता हूं ताकि वे मुझे आकर के दोबारा अक्ष क्रीड़ा की ओर न ले जाएं। अतः मुझे उनसे छिप के रहना पड़ता है। परंतु यदा अक्षाः इरिणे निक्षिप्ताः भवन्ति तदा अहं व्यभिचारिणी स्त्री इव गच्छामि। किंतु जब वह अक्ष, जब वह द्यूत पाशा द्यूत क्रीड़ा में फेंका जाता है, जब द्यूत क्रीड़ा कहीं प्रारंभ होता है, तो मैं जैसे एक व्यभिचारिणी स्त्री बारंबार कितने बार भी पारिवारिक जनों के द्वारा मना करने के बाद भी व्यभिचार कर्मों में लिप्त होती है, मैं उसी प्रकार व्यभिचारिणी स्त्री के समान ही द्यूत क्रीड़ा में पुनः चला जाता हूँ। मैं द्यूत क्रीड़ा में अपने आप को रोक नहीं सकता, ऐसी मेरी अवस्था हो गई है। ऐसा विचार द्यूत क्रीड़क इस मंत्र के माध्यम से करता है। इस पाठ में इतना ही। धन्यवाद।